find 1 upon alpha plus 1 upon beta आपसे ये पूछा जा रहा है तो किस तरीके से इसको solve क्या जाएगा आप इतनी बात जानते हो कि सर इनका LCM लोगा तो alpha beta आएगा और उपर आएगा alpha plus beta तो सर alpha plus beta की जगह में क्या लिख दूँ alpha plus beta की जगह लिख दूँ सर minus bya और इसके जगह क्या लिख दूँ cya यहाँ ऐसे ये cancel हो रहा है तो सर ये minus byc बन रहा है तो ये minus byc है आपका ये सई है ये 1 upon alpha plus 1 upon beta है रहन से सुनिएगा 1 upon alpha plus 1 upon beta की value क्या है इसकी value है ये तो सर आपने आगे और question लिख दूँ इसका क्या जबाब होगा आगे वाले question का जबाब होगा 1 upon alpha q plus 1 upon beta q ये property है आप डारेक्ट याद रख सकते हो इनको LCM लेंगे तो यहाँ नीचे नजर आएगा आपको alpha q plus alpha q beta q यहाँ आएगा alpha q plus beta q सर आपने तो उल्टा लिख दिये हैं कोई दिक्कत नहीं है उन्टा लिख दिजेगा आप अब आपको algebra की जो property होती है a q plus b q a q plus b q की जो property होती है वो याद होने चाहिए a plus b का whole cube a plus b का whole cube minus 3 a b a plus b यह इसकी property होती है तो हम लिख देंगे alpha plus beta का cube minus 3 alpha beta और यहाँ alpha plus beta और निच्ची हो जाएगा आपका alpha beta का cube हाजी बच्चे इसके आगे किस तरीके से soul क्या जाएगा आप तो value रख दिजिएगा इसकी जगा हम रख देंगे sir b by a का whole cube यहाँ हो जाएगा minus का 3 c by a और यहाँ हो जाएगा minus का b by a और निच्चे आपका आएगा c by a का cube अगर आप यहाँ lcm लेना आपको आता है तो उपर वाले का lcm आएगा यहाँ सुनिएगा यहाँ आएगा minus का b cube नीच्चे आएगा a cube और यहाँ minus और minus मिलके पलस हो जाएगा यहाँ आएगा 3 b c upon a square और निच्चे बनेगा c cube upon a cube lcm की बात करते हैं तो lcm आएगी जाएगा lcm आएगा b cube lcm आएगा आएगा आपका a cube यहाँ आएगा पलस है 3 a b c नीच्चे c cube upon a cube a cube से a cube के इंसिल हो जाएगा तो यह बनेगा 3 a b c minus b cube upon c cube यह आफका answer हो गया है वही यहाँ कोई समस्य है तो आप बोल सकते हो हमने पत्ते खोल दी है तक तक से यहाँ हमने अपने formula लगा दिया है formula fly किया है और formula fly करने के बाद हमने value रख दी है value रखने के बाद हमने simplify कर लिया है इसको और simplify करने के बाद तुरंत आंस्वर आ गये हैं यहां हम इसको solve करेंगे तो LCM सर बोलोगे alpha बीटा आएगा यह से multiply होगा alpha cube आएगा यह से multiply होगा beta cube आएगा उपर वाली value change नहीं होगी नीचे वाली value change हो जाएगी तो नीचे आजाएगा c by a और उपर वाली value क्या आजाएगी यही माइनस का b cube प्लस 3abc थोड़ी दे पहले ही किये हैं और यहां a cube तो इसका थोड़ो सा solve करेंगे तो यह नजर आजाएगा आपको क्या नजर आएगा कि माइनस का b cube प्लस 3abc और एक इस से यह काटती जीगा तो यहां square बचेगा तो यह होगा अपॉन a square c a square c थोड़ा easy है कोई बड़ी भरी बात नहीं है हाँ जी जो तीन क्यूशन फार्ट थे आपके second क्यूशन के फर्स्ट सुरी second क्यूशन के थी पार्ट थी पार्ट को हमने कर लिये हैं सबसे important चीज है कि आपको समझना ना किस तरीके से तोल के दाए हैं